गुरुजी दूसरी महाविद्या तारा देवी के बारे में कुछ पताए पुरी भक्तगरो भगवती काली को ही नील रूपा होने के कारण तारा भी कहा गया है वचनांतर से तारा नामक रहसी यह भी एकिवे सरवदा बोच्छ देने वाली तारने वाली है इसलिए इने तारा कहा जाता है महा विद्याओं के यह दुधी इस्थान पर इस्थित है अनायासी वाक शक्टि परदान करने में समर्थ है इसलिए इने डील सरसोती भी कहते है बहंकर विपत्तियों से बत्तों की रच्छा करतने है इसलिए उग्र तारा है वरंग नील तंत्र आदी गर्थों में भगवती तारा की सुरूप की विशेश चर्चा है ह्रेग्रीव का वद करने के लिए इनने नील वग्रह प्राप्त हुआ था ये शवरू शिव पर प्रित्या लीड मुद्रा में आरूप है भगवती तारा नील वन वाली नील कम्नों के समान तीन नेत्रों वाली हातों में कैची, क्रपान, कमल और खड़न धारण करने वाली है ये व्यागर चर्ण से विलूशिता और कंट में मुंड माला धारण करने वाली है भगवती तार शत्रु नास वाक शक्ति की प्राप्ति तदा भोग मोच की प्राप्ति के लिए अत्वा उग्र तारा की साधना की जाती है रात्र देवी की स्वरुपा शक्ति तारा महा विद्याओं में अदबुत प्रभावशाली और सिद्ध की अधाश्त्री देवी कही गई है भगवती तारा के तीन रूप हैं तारा एक चटा और डील सरस्वती तीनों रूपों की रहसे कारिकलाब तता ध्यान अलग अलग है कि तो अलग होते हुए भी सबकी शक्ति एक समान है भगवती तारा की उपास्ता मुख्य रूप से तंत्रोप पद्धती से की जाती है जिसे आगमोग पद्धती भी कहते हैं इनकी उपास्ता से सामाने व्यक्ती भी ब्रस्पती के समान विद्वान बन जाता है भारत में सरपथम मरेशी वश्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष उन्हें जब तांत्रिक पद्जदी का सहरा लिया तब उन्हें तारा की सिध्दी प्राब आप्ट हुई यह गता आचार तंत्र में वस्त नोंगी अराधना उपाख्यान में वर्णित की गई है जिससे की सिद्ध होता है कि पहले चीन तिबथ लडाख आदी में मातारा की पर से दोफर के घट पर हुआ था जोकि महाकाल सहिता के काम-कालई कंद Blair었어 वरणिथ जिसमें तारह Ensuite और ही जाती हैं बिहार के सहरसा इसले मे प्रसेदित महीशी लाम में उग्र-Tä क्ली पीथ के दुमान है लोहां तारह में नीज जटा बद्दे में बडी मुर्ति तथा दौन तरफ छोटी मूर्तियां कहा जाता है कि महस्टी वस्षिस ने यहीं तारा की पास्ना करके मा तारा को की सिंधी प्रांद की थी तंत्र सास की पसितिगंद महाकाल सेंता की ग्णुकाल खंड में महाविध्यां की पासना का विस्तर वर्णन है उनके अंशार तारा का रह से अत्यंत्य चमत काली है क्या हर संभब कोशिश करने के बाद भी आप माता-पिता बनने का सुख नहीं भोग पार है क्या आप अब तक संतान हीन हैं क्या आपको अपना वंच ख़त्रे में लग रहा है तो आज ही विश्व के 133 देशों में प्रसित शनी मंदिरवाली परम पूचे गुरु रजनीश रिशी जी से अपनी सभी समस्याओं का समाधान जाने गुरु जी क्या एस्ट्रोजी के गुआलों हम अपनी जीवन में परिवर्तन ला सकते हैं प्रिय भक्तगरों होरिस्कोप जनम कुंडली या बर्थ चार्ठ जिसे आप जनम पत्री भी कहते हैं वह आपके जनम की तारिक जनम की समय और जनम के इस्थान के अनुसार तैयार की जाती हैं अगर यह सब चीजें हमें सही पता है यानि कि आपकी खोरिस्कोप या जनम कुंडली हमें सही रूप से बनी हुई प्राप्त होती है या हम सही रूप से आपके समय के साफ़ से बना लेते हैं भवान शिव ने इस बारे में माता पारवती को विस्तार से शिव पुराण के माध्यम से बताया है आपकी यह समस्या चाहे भाग्दी से सम्मंदित हो, धन से सम्मंदित हो, पड़ाई लिखाई से सम्मंदित हो, बच्चों के केरियर से सम्मंदित हो, शादी से सम्मंद रखती हो या तलाग से सम्मंद रखती हो व्यापार की उन्नती से सम्मंद रखती हो या आपकी नौकरी के प्रमोशन से सम्मंद रखती हो इन सबी समस्यों का समाधान एस्टोलोजी के माध्यम से बहुत आसानी के साथ किया जा सकता है नौर्मली जो देखा गया है मंदिर में बैठने वाले जो हमारे पंडित गण है वह हमें विविन प्रकार की जाप करवाने की सला देते हैं जिसके माध्यम से वह कहते हैं कि आपकी बीड़ा शांत हो जाएगी मगर भवान शंकर ने माता पारवती को ऐसी पूजा के लिए बताया था कि वह अगर जिसके पास सामर्थ ना हो जिसके पास पैसा ना हो वह ऐसी पूजा कराए जिसके जिसके पास धन की इतनी ज़्यादा प्राव्डम नहीं है तो वह उससे संबंदित अगर गरहों की मंत्र सौंसे सिद्व की हुई मुदिर का जागरत कराकर ऊस गह को जागरत कराकर उसमुदिर के अंदर के अंदर nov stamp毛 के अंदर रिंग के अंदर या पेंडन्ट के सल्फ तो उसके परश्चा की विशयष पूजा या जात्यादी की आवश्यवता बिलकुल भी नहीं है तो इसका निश्कर्ष करने के लिए आप हमारी वेबसाइट के माध्यम से या किसी और योग्य विद्वान से संपर्क करके आप उन्हें अपनी जनव पत्री दिखा कर उसका समाधान प्राफ्ट कर सकते हैं यह अटल समत्य है चाहे वह समस्य आपकी बीमारी की हिस्से समन्त क्यों रखती हो क्योंकि बहुत सारे डॉक्टर्स भी अपनी परिशानियों को लेके अपनी बीमारीयों को लेके यहां तक ही बहुत बड़े बड़े डॉक्टर्स हमसे संपर्क करते हैं और अपनी घरे दो या अपनी शारीरिक परिशान्यों को लेकर हमसे एस्टोलोजी के माध्यम से समाधान भूलते हैं तो आप भी जरूर पढ़ने पर हमारी वेबसाइट www.shanidev.us पर जाकर या हमारे फोन नमबर 450-51710 पर या मेरे मोबाइल नमबर 98181-44257 पर जाकर हमसे संपर्ख इस्थापित कर अपनी सभी प्रकार की समस्याओं कर लिए उचित उपाये जान सकते हैं उनका उचित समाधान चानकर अपने जीवत को सफल बना सकते हैं भागे साली बना सकते हैं अपने दुखों को अपनी दरित्रता को मिटा सकते हैं जये शंदे जये श्रीशंदे जये श्रीशंदे जये श्रीशंदे www.shanidev.us पर Home page पर उपलब Astrological Advice बटन पर जाए अपनी problem सिलेक्ट करे Problem page पर जाकर नीचे दिये गए form बे अपनी birth की details यानी date of birth, time of birth, place of birth भरे Face reading के लिए अपनी face का एक फोटो भी रगाए और हमें भेज दें गुरुजी आप भी birth details का analysis करेंगे अच्छी तरह से अध्यान करने के बाद गुरुजी आपको suit करने वाले उपाय, remedies इमेल द्वारा 48 किल्टों की भीतर भेजेंगे अपनी email ID पर गुरुजी द्वारा दिये जाने वाली remedies प्राप्त करने के बाद आप उन्हें अच्छी तरह से पढ़ें, समझें यदि फिर भी आपके मन में कोई संदेल हो या आप गुरुजी से कुछ और discuss करना चाहते हैं तो आप हमारे phone number 01145051710 पर गुरुजी से संपर्ट कर सकते हैं गुरुजी से जमत्तारी उपाई या remedies जानने की फीज केवल रुपे बारा सो या 24 डॉलर है जो की गुरुजी द्वारा किये जाने वाले विभिन समाजिक कारे जैसे की शनी आर्षम मिर्मान, मंदित मिर्मान, गौशाला, माहायेक्टे, लंगर इत्यादी में प्रयोग किया जाता है ध्यार रखिये, परम पूच्ये गुरु रजनीश रिशी जी अपने लिए कोई फीस नहीं रेते हिंदुस्तान में remedies जानने के लिए आप भगवान शनी देव के इस corporation bank account में online transfer कर सकते हैं अथ्वा अपनी bank से या पास के किसी भी bank से RTGS, NAF की transfer कर सकते हैं आप money order का भी प्रयोग कर सकते हैं और जो भग इंडिया से बहार रिदेश में हैं वैर हमारी website www.shanidev.us पर अपने credit card debit card का प्रयोग PayPal के द्वारा कर सकते हैं पोरे विश्न में लाखों लोग गुरु जी से उपाय जानकर अपने जीवन वो सुखी बना रहे हैं तो आप भी गुरु रजनी शिरिशी जी की शर्ण में आएं और अपना जीवन सुखी बनाएगा इस बाद का अवश्य भ्यान रखें कि गुरु जी किसी भी प्रकार का past, present या future नहीं बताते वह केवल आपकी परिशानियों को दूर करने के लिए, आपके भागी को चमकाने के लिए, आपके future को बहतर बनाने के लिए उपाय सुझाते हैं जै शहीदे